ब्राह्मनेर्स जो ब्राह्मन है वो शालिग्रामशिला की आर्चना करते हैं चैतन्य चारितामृत में हम पढ़ते हैं कैसे अद्वाइत अचारे भी शालिग्रामशिला की पूजा करते हैं अद्वाइत अचारे देख रहे थे कि संसार की चुस्थिती है कैसे बहुत पतित उसका पतन हो रहा है उस बहुत अंचिंता में थे कि संसार का भविश्य क्या होगा उन्होंने मनन किया अगर परम भगवान स्वयम अबतरित हो तभी इस संसार के लिए कुछ उमीद है कुछ भविश्य में रोश्नी होगी परन तु सोचे थे कि मैं कौन हो मैं कैसे भगवान का ध्यान अकृष्ट करूँगा मैं तो बहुत नगन्य और तुछ हूँ और एक दिन उज़े शास्त्र पढ़ रहे थे और वहां पर उन्हें एक श्लोक को पढ़ा तुलसी दलमात रेना जलस्या चुलुके नवा विक्रीनिते स्वमात मानं भक्ते भ्यो भक्त जनप्रिया in this verse is mentioned तुलसी दलमात रेना जलस्या चुलुके नवा if you simply take some तुलसी लेवस and some गंगा जल and you offer it to the Lord in devotion the Lord accepts that with such gratitude and he becomes conquered by the devotee श्लोक में बढ़ना नाता है कैसे अगर आप थुलसी को गंगा जल के साथ भगवान को अर्पित करेंगे तो भगवान इतने कृतग्य हो जाते हैं कि वे स्वम को उस भक्त को दे देते हैं and so in Shantipur Advaita Acharya had his Shaligram Shila and he began offering तुलसी लेवस and Ganga Jal Hunkara and crying out loudly for the Lord to descend तो Shantipur में उनका Shaligram Shila थी जिसकी आर्शना उनने श्लोक के साब से करना श्राट की और साथ यसाथ हुंकार जोर जोर से वो करंधन करते थे and by that worship of the Shaligram he attracted the attention of the Lord and Chaitanya Mahaprabhu came Shaligram Shila की पूजा के मात्यम से उन्होंने परमभगवान का ध्यान अकर्शित किया परमभगवान चेतने महापrabhu के रूप में प्रकट हुए So this worship of the Shaligram Shila is very powerful such that even it can cause the Lord Himself to come Shaligram Shila की जो पूजा है यतनी शक्ति शाली है कि स्वेम भगवान को प्रकट होने के लिए भी बात दे कर देती है